अच्छा, India women and Pakistan women के बीच में जो वुमेन्स एशिया कप का नेक्स्ट मुकाबला खेला जाएगा, इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करेंगे, कंप्लीट एनालिसिस करेंगे, जहां पे आपको मैचअप्स देखने को मिलेंगे जो कि काफ़ी क्रूशियल होते हैं एक मैच में। उसी के साथ साथ ग्रैंड लीग टीम कॉम्बिनेशंस भी हम वीडियो के आखिर में जाके बिल्कुल डिस्कशन करेंगे। स्मॉल लीग का डिस्कशन तो होगा ही, हेड टू हेड स्टैट्स भी आपको मिलेगा, ठीक है। अच्छा, मैच खेला जाएगा दोपहर के एक बजे से इंडियन समय अनुसार। कहाँ पे? सिलेट क्रिकेट स्टेडियम सिलेट में। इस मैच का फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा, जिसका लिंक इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में एकदम ऊपर पिन किया हुआ आपको दिख जाएगा, ठीक है। अब देखो, इस वेन्यू पे आठ मैचेस मेंस का खेला गया है टी ट्वेंटी का, जहां पे सात बार बैटिंग सेकंड करने वाले टीम जीते हैं। एवरेज स्कोर बैटिंग फर्स्ट 153 का, 150 के नीचे चार बार स्कोर बने हैं। तो मेंस मैचेस में भी आपको लो स्कोरिंग मैचेस ही यहाँ पे दिखते हैं। यहाँ पे जो वुमेन्स एशिया कप के मैचेस खेला जा रहा है ना, वहाँ पे भी आपको आठ से दस मैचेस खेला जा चुका है इस वेन्यू पे, ठीक है। फर्स्ट मैच आप देख सकते हो कितना लो स्कोरिंग रहा था, स्पिनर्स का डोमिनेशन। सेकेंड मैच भी लो स्कोरिंग, स्पिनर्स का domination. Third match low scoring, spinners का डोमिनेशन। यहाँ पे कुछ मैचेस में इंडिया वुमेन का टीम बैट फर्स्ट किया था, जहाँ पे 150 भी क्रॉस हुआ है, 130 भी क्रॉस हुआ है, ठीक है। तो उन सारे मैचेस में जब जब इंडिया वुमेन बैट फर्स्ट किया है, ठीक ठाक स्कोर बना है। बाकी टीम्स इस वेन्यू पे स्कोर करते हुए स्ट्रगल किए हैं एंड स्पिनर्स ओवरऑल डोमिनेट किए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं लगभग हर एक मैच में स्पिनर्स का डोमिनेशन पेसर्स के ऊपर। ओवरऑल यहाँ पे 24 विकेट्स पेसर्स को मिले हैं अब तक एंड स्पिनर्स 78 विकेट्स निकाल चुके हैं, ठीक है। अच्छा, बात करेंगे पाकिस्तान वुमेन का आखिरी मैच जो वो थाईलैंड वुमेन टीम से कल ही हार के आ रहे हैं, ठीक है ना। वहाँ पे उन्होंने बैटिंग फर्स्ट करते हुए इसी वेन्यू पे, और ये दोपहर का मैच था, ठीक है। दोपहर के मैचेस में कंपेरेटिवली आपको ज़्यादा बेहतर बैटिंग सरफेस दिखेगा, क्योंकि धूप खिला हुआ होता है, पिच थोड़ा सा सूख जाता है। एकदम सुबह वाला जो मैच होता है वहाँ पे पिच में मॉइस्चर होता है, पिच थोड़ा सा टू पेस्ट आपको दिखता है, ठीक है। दोपहर के मैचेस में स्पेशली अगर इंडिया वुमेन का टीम बैट फर्स्ट करता है, अब 140 के ऊपर भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इस मैच में पाकिस्तान वुमेन दोपहर के मैच में बैट फर्स्ट किया था, 116 किए थे, थाईलैंड वुमेन उसको चेस कर गए थे थैंक्स टू चंतम, ठीक है। अब देखो, पाकिस्तान वुमेन टीम की तरफ से मुनीबा अली ओपनिंग किए थे सिद्रा अमीन के साथ, एंड सिद्रा अमीन काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, मैंने आपको टेलीग्राम चैनल पे बोला भी था ग्रैंड लीग में सीवीसी ट्राई करने को, और ये 56 करके गए हैं। आज भी मैं ठीक ठाक इनिंग इनसे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। इनको कौन दिक्कत दे सकते हैं, इनको कौन दिक्कत दे सकते हैं, मैं मैचअप में जब डिस्कस करूँगा तब आपके साथ शेयर करूँगा। नंबर तीन पर कैप्टन बिस्मा मारूफ, जिनका फॉर्म कुछ खास नहीं चल रहा है। नीदादार टीम के ऑलराउंडर ट्वेल्व रन किए थे। फिर आयशा नसीम जो कि एज अ हिटर खेल रहे हैं आठ रन, फिर आलिया रियाज दस रन किए थे। बॉलिंग से देखेंगे तो यहाँ पे डेना बेग जो कि चार ओवर कंप्लीट डाले थे ऑलमोस्ट, विकेटलेस गए थे इस मैच में। नीदा दार चार ओवर दो विकेट लेके गए थे, नसरा संधू एक विकेट, तूबा हसन जो कि लेग ब्रेक बॉलर हैं दो विकेट निकाल के गए थे, ओमाइमा सोहेल विकेटलेस तीन ओवर करके एंड कायनात इम्तियाज़ एक विकेट निकाले थे। अच्छा, पिछले मैच में इनका डेथ ओवर्स देखेंगे तो डिस्ट्रीब्यूशन कुछ ऐसा था जहां पे बीसवां ओवर डेना बेग डाले थे and Nida Dar seventeenth and nineteenth over डाले थे। तो डेथ ओवर्स में नीदा दार का दो ओवर था, Nashra Sandhu fifteenth and eighteenth over, तो इनका भी डेथ ओवर्स में दो ओवर था एंड कायनात इम्तियाज़ सिक्सटीन्थ ओवर डाले थे। होपफुली इस मैच में कायनात इम्तियाज़ नहीं खेलेंगे, उनके जगह सादिया इकबाल जो कि और एक left arm orthodox quality spinner है जिनको इस मैच में रेस्ट दिया गया था, उनको वापस लाया जा सकता है क्योंकि इंडिया वुमेन टीम के पास राइट हैंड बैटर्स भर भर के हैं, ठीक है। अच्छा, चलिए इसी बात पे मैचअप्स मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। इंडिया के बैटर्स बैटिंग कर रहे हैं एंड पाकिस्तान वुमेन टीम के बॉलर्स बॉलिंग कर रहे हैं। पूरे इंडिया टीम में दो लेफ्ट हैंड बैटर्स आपको दिखेंगे, मंधाना एंड दीप्ति शर्मा। दीप्ति शर्मा नीचे बैटिंग कर रहे हैं और मंधाना टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेंगे। अच्छा, एक चीज़ मैं बता दूं, इस मैच में पूरे इंडिया वुमेन टीम एकदम अपना फुल स्ट्रेंथ के साथ खेलने का कोशिश करेंगे। मतलब ओपनिंग में मंधाना एंड शेफाली का जोड़ी आपको दिखेगा, नंबर तीन पे जेमाइमा, नंबर चार पे हरमनप्रीत, फिर नीचे दीप्ति एंड पूजा वस्त्रकर, डेनियन हेमलता, ऐसे इनका ऑर्डर फिक्स रहेगा, ठीक है। टॉप ऑर्डर तो फिक्स ही रहेगा, टॉप चार, ठीक है। जहाँ पे मंधाना ओपनिंग करेंगे, दीप्ति शर्मा नीचे आएंगे, दोनों लेफ्ट हैंड बैटर्स। उनके सामने कौन कौन मैचअप बनाते हैं, नीदा दार स्पेशली जो इनके main right arm off break spinner है, फिर Omaima Sohail part time right arm off break डालते हैं, इनको भी यूज़ किया जा सकता है, ठीक है। बाकी इनके पास सारे के सारे राइट हैंड बैटर्स हैं जो कि शेफाली वर्मा, जिमामा रॉड्रिक्स, हरमनप्रीत कौर, पूजा वस्त्रकर, डी हेमलता, सारे राइट हैंड बैटर्स। उनके सामने सादिया इकबाल इस मैच में कम बैक कर सकते हैं बिल्कुल। तूबा हसन जो कि लेग ब्रेक बॉलर हैं, जो कि राइट हैंडर के बॉडी से बॉल को दूर लेके जाएंगे, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। नसरा संधू इनके टीम के one of the main spinners में से आते हैं, ये भी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, काफ़ी ज़्यादा दिक्कत दे सकते हैं ये तीनों स्पिनर्स मिलके, ठीक है। उन्हीं के साथ साथ डेना बेग अगर नए बॉल के साथ फ्रेश पिच में ये डालते हैं, स्पेशली अगर बॉलिंग फर्स्ट करता है ना डेना बेग, तो काफ़ी दिक्कत दे सकते हैं क्योंकि इनका आउट स्विंग काफ़ी फेमस है, जो कि स्पेशली जो है शेफाली वर्मा को दिक्कत देंगे, ठीक है। दोस्त, अगर आप पहली बार हमारे YouTube चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट रहेगा, काइंडली हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके इस फैमिली का हिस्सा बन जाइएगा। उसके बगल वाले बेल बटन को प्रेस करके ऑल पे करना बिल्कुल ना भूलें। यहाँ पे ये वाला साइन पे अगर आप क्लिक करते हैं ना, आपको नीचे लेके जाएगा। यहाँ पे टेलीग्राम चैनल का लिंक पिन किया हुआ है, इस नीले वाले लिंक पे क्लिक करेंगे आप सीधे हमारे टेलीग्राम चैनल पे पहुँच जाएंगे दोस्त।
बात करेंगे इंडिया वुमेन टीम का आखिरी मैच के बारे में। लास्ट मैच में बैटिंग फर्स्ट करते हुए 178 फॉर 5 किए थे। ये बैटिंग ऑर्डर इस मैच में आपको बिल्कुल देखने को नहीं मिलेगा। स्मृति मंधाना के साथ आपको शेफाली वर्मा ही ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। फिर भी मैं बता देता हूँ पिछले मैच में हुआ क्या था। Match time and game time देने के चक्कर में दीप्ति शर्मा नंबर तीन पे आए थे, 64 करके गए थे। रॉड्रिक्स 75 किए थे, पूजा वस्त्रकर 13 एंड के नवगिरे 10 रन किए थे। के नवगिरे शायद ना भी खेले इस मैच में। बॉलिंग से रेणुका सिंह चार ओवर डाले थे विकेटलेस, राजेश्वरी गायकवाड़ दो विकेट इस मैच में भी इंपॉर्टेंट होंगे। क्यों मैं बताऊंगा, मैचअप जब डिस्कस करूंगा। पूजा वस्त्रकर चार over wicketless, Deepti Sharma wicketless, Sneh Rana wicketless, हालांकि काफ़ी इकोनॉमिकल डाले थे। डैनियल हेमलता एक विकेट निकाल के गए थे। अच्छा, फर्स्ट मैच जो इंडिया वुमेन खेला था श्रीलंका वुमेन टीम के अगेंस्ट, लगभग उसी तरीके का बैटिंग ऑर्डर आप एक्सपेक्ट करके चलो, जहाँ पे शेफाली के साथ मंधाना ओपनिंग करेंगे। रॉड्रिक्स नंबर तीन पे कितने इंपॉर्टेंट हुए थे उस मैच में आपको याद ही होगा। इस मैच में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे, स्पेशली अगर एक विकेट जल्दी गिर गया और इनको पावर प्ले में खेलने का मौका मिला। एटलीस्ट सात से आठ ओवर तक अगर एक विकेट गिर जाए तो Rodrigues can be very much important player. अगर थर्टीन ओवर फोर्टीन ओवर में जाके फर्स्ट विकेट गिरता है, फिर मे बी दीप्ति शर्मा, पूजा वस्त्रकर, हेमलता जैसे हिटर को प्रमोशन कर दिया जाए। ठीक है, ये लॉजिक आपको ध्यान रख के ग्रैंड लीग में इंप्लीमेंट करना है। अगर आप टॉप ऑर्डर के दोनों बैटर्स मतलब मंधाना एंड शेफाली वर्मा को कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर रहे हैं, मतलब क्या वो एटलीस्ट बारह तेरह चौदह ओवर तक खेल जाएंगे और काफ़ी लंबा स्कोर करेंगे दोनों। उसके बाद आपको जिमामा रॉड्रिक्स को नहीं लेना है, उसके बाद दीप्ति शर्मा, हेमलता, पूजा वस्त्रकर जैसे हिटर को अपने टीम में रखना है। ठीक है, आ, बाकी उस मैच में बॉलिंग कार्ड आप नोटिस करेंगे, लगभग यही बॉलिंग कार्ड आपको इस मैच में भी दिखेगा। रेणुका सिंह खेलेंगे, दीप्ति शर्मा टीम के मेन स्पिनर होंगे, यहाँ पे राधा यादव खेलेंगे, स्नेह राणा खेलेंगे, पूजा वस्त्रकर एंड हेमलता। इस मैच में ना यहाँ पे पूजा वस्त्रकर के जगह या फिर किसी एक स्पिनर के जगह राजेश्वरी गायकवाड़ बिल्कुल खेल सकते हैं, ध्यान दीजिएगा। ठीक है, अगर खेलते हैं राजेश्वरी गायकवाड़ बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। क्यों भाई राजेश्वरी गायकवाड़ क्यों इंपॉर्टेंट होंगे? अब देखिए, पूरे पाकिस्तान के बैटिंग ऑर्डर में दो लेफ्ट हैंड बैटर्स आपको दिखेगा, टॉप ऑर्डर में मुनीबा अली एंड बिस्मा मारूफ। ठीक है, यहाँ पे पाकिस्तान के बैटर्स वर्सेस इंडिया के बॉलर्स मैचअप्स हम डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है, इन दोनों लेफ्ट हैंड बैटर्स के सामने दीप्ति शर्मा एंड स्नेह राणा बॉलिंग कर सकते हैं। दीप्ति शर्मा वैसे भी पावर प्ले में एक आधा ओवर डालते हैं, स्नेह राणा स्पेशली मिडिल ओवर्स में डालते हैं। ठीक है, बाकी सिद्रा अमीन ओपनर, उमैमा सोहेल नंबर चार पे, आलिया रियाज, नीदा दार, आयशा नसीम, सारे के सारे राइट हैंड बैटर्स। उनके सामने राजेश्वरी गायकवाड़ एंड राधा यादव काफ़ी ज़्यादा दिक्कत दे सकते हैं, स्पेशली गायकवाड़। अब देखो, एक चीज़ मैंने नोटिस किया जब मैं head to head stats checkout कर रहा था, हमारे टीम के एक स्पिनर थे जो कि अभी कंटेंशन में नहीं है, उनका नाम था एकता बिस्त, जो कि और बेहतरीन लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर थे। वो क्या करते थे, बॉल को फ्लाइट देते थे एंड उसके बाद बॉल को बाहर लेके जाते थे राइट हैंडर्स के बॉडी से। राजेश्वरी गायकवाड़ भी बहुत हद तक वैसा ही बॉलिंग करते हैं। राधा यादव का बॉलिंग स्टाइल वैसा नहीं है, but Rajeshwari Gayakwad is that kind of a bowler. ठीक है, और एकता बिस्त को पाकिस्तान वुमेन का टीम दो दो तीन तीन विकेट गुच्छे में दे जाते थे, ठीक है। तो मैं बोलूँगा राजेश्वरी गायकवाड़ को बिल्कुल आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करना नहीं भूलिएगा, ठीक है। अच्छा, बात करेंगे इंडिया वुमेन टीम का डेथ ओवर्स में कौन-कौन डाल सकते हैं। पिछले मैच में D Hemlata sixteen, eighteen and twenty over डाले थे, ठीक है। हो सकता है इस मैच में तीन ओवर इनको डेथ में ना मिले, बट दो ओवर ये कंसिस्टेंटली डेथ में डाल रहे हैं, ठीक है। ये मैं आपका नोटिस में लाना चाहता था। दीप्ति शर्मा नाइनटीन्थ ओवर डाले थे, इंपॉर्टेंट होंगे। पूजा वस्त्रकर फिफ्टींथ एंड सेवनटीन्थ ओवर डाले थे, ठीक है। अच्छा, बात कर लेंगे हेड टू हेड स्टैट्स के बारे में। तो इन दोनों टीम्स के बीच में 2016 से पांच टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस खेले गए हैं, पांचों के पांचों इंडिया वुमेन ही जीते हैं, क्लियर कट डोमिनेशन। थोड़ा सा देख लेंगे स्कोर कार्ड्स, जहां पे पाकिस्तान वुमेन बैट फर्स्ट किया था 99 पे ऑल आउट हो गए थे, इंडिया वुमेन आठ विकेट से मैच जीते थे। मुनीबा अली का 32 आया था, बिस्मा मारूफ 17, उमाइमा सोहेल 10 रन एक विकेट, आलिया रियाज 18, तूबा हसन का एक विकेट। यहाँ पे स्मृति मंधाना चेस करते हुए हमेशा खतरनाक होती हैं, 63 किए थे। शेफाली वर्मा एक विकेट निकाल के गए थे दो ओवर करके और 16 रन भी किए थे। स्नेह राणा का दो विकेट, देखिए राधा यादव का दो विकेट। राधा यादव किस तरीके के बॉलर हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स को ये विकेट देंगे, ठीक है ना। बाकी रेणुका सिंह एक विकेट निकाल के गए थे। उसके पहले Pakistan women 133 for 7, India women फिर से आसानी से चेस किए, सात विकेट से मैच को जीते थे। बिस्मा मारूफ एंड निदा दार का नाम आपको फिर से दिख रहा है, एक विकेट एक विकेट दोनों ही विकेट निकाले थे, बट बिस्मा मारूफ अभी ओवर्स नहीं कर रहे हैं। देना बेग का एक विकेट रहा था। यहाँ पे मंधाना 26 रन, रॉड्रिक्स 16, हरमनप्रीत 14, हेमलता दो विकेट निकाल के गए थे, राधा यादव इस बार विकेटलेस गए हैं, ठीक है। यहाँ पे पाकिस्तान वुमेन 72 कर पाए हैं सिर्फ, और यहाँ पे फिर से चेस कर गए हैं, सात विकेट से मैच को जीते थे इंडिया वुमेन। बिस्मा मारूफ चार रन, निदा दार आठ रन, फ्लॉप गए थे इस बार बैटिंग से, तो बैटिंग 72 रन तक ही वो स्कोर कर पाए। बिस्मा मारूफ निदा दार नहीं चलेंगे तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगा पाकिस्तान वुमेन टीम को, टॉप ऑर्डर से स्पेशली सिद्रा अमीन, ठीक है। बाकी नसरा संधू एक विकेट, अनम अमीन दो विकेट। अब देखो अनम अमीन और नसरा संधू किस तरीके के बॉलर हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर हैं दोनों ही। अनम अमीन तो अभी नहीं है एशिया कप में, बट ये दोनों ही लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर हैं। जैसा कि मैंने आपको समझाया इन, <coughs> इंडिया वुमेन टीम में राइट हैंड बैटर्स बहुत सारे हैं, तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स के सामने ये विकेट्स देते हैं, ठीक है। यहाँ पे एकता बिस्त का मैंने यहाँ पे लिख के रखा है, जो कि तीन विकेट निकाले थे, पहले भी विकेट्स निकाल रहे थे बट मैंने नहीं लिखा है क्योंकि अभी वो अवेलेबल नहीं है, बट फिर मुझे याद आया कि आपको ये चीज़ बताना ज़रूरी है, इसलिए एक बार मैंने लिख के रखा है। तीन विकेट निकाल के गए थे चार ओवर में। हरमनप्रीत थर्टी फोर, मंधाना जब भी चेस किए हैं काफ़ी अच्छा किए हैं पाकिस्तान वुमेन टीम के सामने, ठीक है।
दोस्तों वीडियो में दिया गया अब तक का analysis, knowledge, logic, matchups, head to head stats अगर आपको समझ में आया है, अगर आपको थोड़ा सा भी कॉन्फिडेंस फील हो रहा है, आगे भी कंटेंट है, ठीक है, बट अब तक का कंटेंट अगर आप पसंद कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा अगर आप नए हैं तो, क्योंकि पूरा जो न्यूजीलैंड ट्राई सीरीज़ है उसका कवरेज, वर्ल्ड कप का कवरेज, फिर वुमेन बीबीएल आ रहा है नेक्स्ट वीक से, उसका भी कवरेज आपको इसी चैनल पे मिलेगा। प्लस वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना है अगर आप पसंद कर रहे हैं, अब तक नहीं पसंद आ रहा तो डिसलाइक भी करना मत भूलिएगा। किसी चीज़ में कंजूसी नहीं होना चाहिए, आप भूल जाते हैं इसलिए मैं आपको याद दिला रहा हूँ, ठीक है। विकेट कीपिंग सेक्शन में आएंगे, मुनीबा अली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कंटेंडर है हमारे स्मॉल लीग के टीम में लेने के लिए, क्योंकि ऋचा घोष का सिलेक्शन 50% तो है, बट पहली बात तो पाकिस्तान वुमेन टीम का बॉलिंग उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। अगर आप इंडिया के टॉप ऑर्डर से तुलना करेंगे, स्मृति मंधाना भी फॉर्म में है, हरमनप्रीत भी फॉर्म में है। यहाँ पे लास्ट दो मैचेस में शेफाली वर्मा भी, जो कि थोड़ा बहुत आउट ऑफ टच लग रही थी, वो भी फॉर्म में आ चुके हैं। जिमाइमा रॉड्रिक्स नंबर तीन पे तो फॉर्म में है ही, तो ऋचा घोष आएंगे नंबर पाँच नंबर छः पे, तब तक इनका बैटिंग आना मुश्किल है, तो मुनीबा अली को स्मॉल लीग के टीम में सीधा सीधा ले लीजिएगा, ठीक है। अब बैटिंग सेक्शन में हरमनप्रीत स्पेशली अगर बैट फर्स्ट करते हैं तो बिल्कुल लीजिएगा, नहीं तो शायद आप छोड़ के थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं क्योंकि बॉलिंग करने के चांसेस इनके काफ़ी कम हैं। स्मृति मंधाना, शेफाली वर्मा आपके टीम में होना ही चाहिए। अगर शेफाली वर्मा को नहीं ले रहे तो जेमिमा रॉड्रिग्स आपके टीम में बिल्कुल होना चाहिए, क्योंकि एक विकेट अगर जल्दी गिर जाएगा तो ही रॉड्रिग्स का रोल काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। अगर आप रॉड्रिग्स को अपने टीम में ले रहे हैं तो शायद शेफाली को छोड़कर आप हल्का सा रिस्क ले सकते हैं, ठीक है। बाकी थर्ड बैटर आप सिद्रा अमीन को ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है जिस तरीके से ये परफॉर्मेंस दे रहे हैं। अगर पावर प्ले में राजेश्वरी गायकवाड़ को ठीक ठाक खेल गए तो काफ़ी अच्छा ये कर सकते हैं। बाकी एस मेघना इस मैच में कितना खेलेंगे आई डाउट, मेरे हिसाब से नहीं खेलना चाहिए, ठीक है। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में चलेंगे, दीप्ति शर्मा हमारे टीम में सीधे सीधे आ जाएंगे, निदा दार हमारे टीम में सीधे सीधे आ जाएंगे। मैचअप्स में इनका नाम भी था and head to head stats में भी इनका नाम था, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे ये दोनों स्पिनर। ओमाइमा सोहेल को आप ट्राई कर सकते हैं जो कि काफ़ी अच्छे विकेट टेकर लगते हैं मुझे, प्लस नंबर चार पे बैटिंग भी आपको दे रहे हैं। स्नेह राणा एशिया कप के दोनों मैचेस में विकेट्स नहीं निकाल पाए हैं, बट ग्रैंड लीग का तुरुप का इक्का इस मैच में मेरे हिसाब से स्नेह राणा होने वाले हैं। मेरे चार से पाँच टीम्स का ग्रैंड लीग कैप्टन ये होने वाले हैं, ठीक है ना। बाकी डी हेमलता जो कि एज अ सिक्स्थ बॉलर खेल रहे हैं, प्लस नीचे आके हिटिंग भी करते, काफ़ी क्रूशियल रोल इनका है, ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे विकेट टेकर हैं। जैसे कि मैंने उमाइमा सोहेल का बोला था, पाकिस्तान वुमेन टीम से, इंडिया वुमेन टीम से छुपा रुस्तम पिक हमेशा डी हेमलता आपके लिए होने वाले हैं, ठीक है। तो ग्रैंड लीग में इनको भी ट्राई करना मत भूलिएगा। डेथ ओवर्स में इनका एक से दो ओवर हमेशा रह रहा है, ठीक है।
बॉलिंग सेक्शन में चलेंगे, डेना बेग को आप ट्राई कर सकते हो। कब ट्राई करना है? जब आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि इंडिया का टॉप ऑर्डर से एटलीस्ट एक दो विकेट जल्दी गिरेगा, क्योंकि इनका मेन रोल ना नए बॉल के साथ ही है, जब इनको अच्छा खासा सीम एंड स्विंग मूवमेंट मिलता है, और ये तभी मिलेगा जब ये फ्रेश पिच के ऊपर बॉलिंग करेंगे। देखो शुरुआत के दो मैचेस जो पाकिस्तान खेला था वो सुबह वाला मैच था। सुबह वाले मैच में पिच में मॉइस्चर होता है, जहाँ पे पेसर्स के लिए थोड़ा बहुत सीम एंड स्विंग मूवमेंट मिलता है, और दोनों ही मैच में पाकिस्तान वुमेन का टीम उस फ्रेश पिच पे बॉलिंग फर्स्ट किया था, ठीक है। अगर उन दोनों मैचेस में पाकिस्तान वुमेन का टीम सेकेंड इनिंग में बॉलिंग करता है, जब थोड़ा बहुत धूप निकला हुआ होता है वहाँ पे डेना बेग को शायद उतना मदद नहीं मिलता, जैसे कि पिछला मैच में, आखिरी मैच में आपको देखा जहाँ पे थाईलैंड वुमेन के अगेंस्ट दोपहर के मैच में आफ्टरनून के टाइम पे इन्होंने बॉलिंग किया था और ये विकेट नहीं निकाल पाए थे थाईलैंड वुमेन जैसे टीम के सामने, ठीक है। तो अगर बॉलिंग फर्स्ट करते हैं तो थोड़ा बहुत आप फेवर कर सकते हो, नहीं तो इंडिया वुमेन टीम के ज़्यादा से ज़्यादा बॉलर्स आपके टीम में होना चाहिए। जैसे कि रेणुका सिंह को आप ट्राई कर सकते हो, बट ऐसे पिच पे मैं सजेस्ट करूँगा आप स्पिनर्स के साथ जाओ, जैसे कि राधा यादव, कितना बड़ा ग्रैंड लीग पिक है आपको पता होगा, क्योंकि सामने राइट हैंड बैटर ज़्यादा है। स्पेशली अगर ये बॉलिंग फर्स्ट करते हैं, डेथ ओवर्स में इनका दो ओवर होता ही है राधा यादव का, ध्यान दीजिएगा अगर India women team specially bowling first करते हैं तो। गायकवाड़ काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। तूबा हसन इंपॉर्टेंट होंगे मेरे हिसाब से, बहुत ही बढ़िया जेन्युइन विकेट टेकर है। सामने राइट हैंड बैटर्स होंगे, चाहे वो शेफाली ले लीजिए, हरमनप्रीत ले लीजिए, जेमाइमा ले लीजिए, या फिर नीचे पूजा वस्त्रकर हेमलता ले लीजिए, ठीक है, ऋचा घोष भी है, ठीक है। बाकी नीचे जाएंगे, नीचे और कोई खास प्लेयर है नहीं फिलहाल। हमारा 10 मेंबर का टीम कॉम्बिनेशन ऐसा बन चुका है, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ आप नोटिस कीजिएगा, मैंने हरमनप्रीत को नहीं लिया है। अगर इंडिया वुमेन का टीम बैटिंग फर्स्ट करेंगे, मैं सीधा सीधा यहाँ पे हरमनप्रीत को लेने वाला हूँ, ठीक है ना। आखिरी बॉलर इस टीम कॉम्बिनेशन में मैं राधा यादव के साथ जाऊंगा और मैं इन पे ट्रस्ट करना चाहूँगा। कैप्टन वाइस कैप्टन मेरे इस टीम में यहाँ पे captain Deepti Sharma, vice captain Nida Dar होने वाले हैं, दोनों ही सेफ ऑप्शन है। आप चाहो तो यहाँ पे रॉड्रिग्स के साथ जा सकते हो, जिस तरीके से बंदी बैटिंग कर रही हैं आज भी आपको 40-50 रन करके दे सकते हैं, स्पेशली अगर बैटिंग फर्स्ट हुआ तो, ठीक है। बाकी ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन आप राजेश्वरी गायकवाड़ को बिल्कुल ट्राई कीजिएगा, और यहाँ पे स्नेह राणा को नहीं भूलना है, जो कि ग्रैंड लीग के काफ़ी बढ़िया पिक होने वाले हैं, ठीक है। और बैटिंग सेक्शन में आपको शेफाली वर्मा दिख जाएंगे, सिर्फ 15% का सिलेक्शन है। अगर ये अपने पे आ गए तो डेना बेग से लेकर नसरा संधू सभी का बुरा हाल कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, ये रहा मेरा grand league team combination one। इस, इस पर्टिकुलर सेक्शन में हम कुछ ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशंस डिस्कस करेंगे।
सोच डिस्कस करेंगे कि कैसे हम ग्रैंड लीग टीम कॉम्बिनेशन बना सकते हैं या फिर कोशिश कर सकते हैं। देखो यहाँ पे मैंने क्या सोचा है कि इंडिया का टॉप ऑर्डर कुछ खास नहीं करेगा। स्मृति मंधाना, शेफाली वर्मा, जेमिमा रॉड्रिग्स बिल्कुल फ्लॉप होंगे। अगर वो फ्लॉप होंगे तो मेरे पास डेना बेक है जो कि पावर प्ले में डालते हैं। यहाँ पे सादिया इकबाल को मैंने लिया है जो कि सीधे सीधे इस मैच में कम करने चाहिए कायनात इम्तियाज़ के जगह, ठीक है। तो मैंने ये दोनों बॉलर्स को ले लिया है जो कि ज़्यादा से ज़्यादा पावर प्ले में डालते हैं। नीदा दार बहुत कम पावर प्ले में डालते हैं, एक आधा ओवर डाल लेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा मिडिल ओवर्स में ही डालते हैं। अगर टॉप ऑर्डर फ्लॉप होगा तो हरमन का रोल काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, दीप्ति का रोल काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, ऋचा घोष का रोल काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, कुछ हद तक स्नेह राणा भी कंट्रीब्यूशन बैटिंग से दे सकते हैं। इनके जगह आप हेमलता को भी ले सकते हो, ऑलराउंडर सेक्शन में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर इस टीम मैंने ऐसा बनाया है तो यहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन मुझे किन को देना चाहिए? मैं यहाँ पे सादिया इकबाल के साथ कैप्टनशिप जाऊँगा, वाइस कैप्टन बिस्मा मारूफ के साथ जाऊँगा या फिर हरमनप्रीत कौर के साथ जाऊँगा। ज़्यादा बेहतर मुझे हरमनप्रीत ही लग रहा है, ठीक है। अब देखो ठीक इसी टीम कॉम्बिनेशन को कॉपी करके कैप्टन वाइस कैप्टन में कुछ अलग कर दूंगा, जहां पे कैप्टन मेरे दीप्ति शर्मा होंगे, वाइस कैप्टन निदा दार होने वाले हैं, ठीक है। कुछ ऐसा भी मैं बनाऊंगा जहां पे सेम टीम को कॉपी करके जिस कैप्टन वाइस कैप्टन मैंने चेंज कर दिया। यहाँ पे जब पाकिस्तान वुमेन का टीम आएंगे चेस करने, तब इनके तरफ से बिस्मा मारूफ एंड सिद्रा अमीन काफ़ी अच्छा कंट्रीब्यूशन देंगे, फिर निदा दार आके मैच को फिनिश करेंगे, ऐसा मैंने सोचा है। तो इनके मिडिल ऑर्डर भी परफॉर्मेंस दे रहे हैं और इनके टॉप ऑर्डर से एंड मिडिल ऑर्डर से परफॉर्मेंस आ रहा है। एंड ऐसा सोचा है कि इंडिया वुमेन का टीम इस मैच को हार जाएंगे और जितना भी विकेट्स निकालेंगे India women Rajeshwari Gayakwad matchup के चलते विकेट निकालेंगे एंड स्नेह राणा कुछ हद तक एक आधा विकेट निकाल जाएंगे, ठीक है। तो ऐसा मेरा ग्रैंड लीग का टीम सोचने का तरीका है, जहाँ पे सारे के सारे आपके ओपोनेंट्स इंडिया वुमेन को फेवर करके आएंगे। आपके पास एटलीस्ट चार पांच कॉम्बिनेशन, अगर आप पंद्रह बीस कॉम्बिनेशन बना के खेल रहे हैं तो पाकिस्तान वुमेन टीम को जिताने के लिए भी होना चाहिए। और एक ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन जहाँ पे मैंने ये सोचा है कि हाँ शेफाली जल्दी आउट हो रहे हैं, अगर शेफाली जल्दी आउट होते हैं तो वहाँ पे सादिया इकबाल या फिर इनके जगह आप डेना बेग को भी ले सकते हो, दोनों में से कोई एक पावर प्ले में इनको आउट कर सकते हैं। फिर स्मृति मंधाना, जेमिमा रॉड्रिग्स, हरमनप्रीत कौर काफ़ी अच्छा पारी को संभाल रहे हैं। फिर हेमलता जो कि डेथ ओवर में डालते हैं, ये विकेट निकाल के आपको दे सकते हैं। स्नेह राणा मेरे ग्रैंड लीग के पिक होंगे तो मेरे ग्रैंड लीग के ज़्यादा से ज़्यादा टीम में स्नेह राणा होने वाले हैं। फिर दीप्ति शर्मा को तो लेना ही है जो कि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों तरफ से आपको कॉन्ट्रीब्यूशन देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने राजेश्वरी गायकवाड़ को भी लिया है जो कि मैचअप के तौर पे आपको विकेट दे सकते हैं। तूबा हसन मेरे टीम में है, निदा दार को तो लेना ही है और यहाँ पे मुनीबा अली को मैं ले लिया है क्योंकि ऋचा घोष को मैंने इस टीम में नहीं रखा है। कैप्टन वाइस कैप्टन इस टीम कॉम्बिनेशन में जेमिमा रॉड्रिग्स के साथ वाइस कैप्टन में राजेश्वरी गायकवाड़ को देना चाहूँगा, ठीक है। आपको अगर लगता है इस टीम में मैंने एक दो प्लेयर मतलब बहुत ज़्यादा गलत लिया है, जैसे कि हेमलता, आपको कोई सेंस नहीं बन रहा, तो हेमलता के जगह आप सिद्रा अमीन को ले सकते हो जो कि काफ़ी अच्छे फॉर्म में है। बिस्मा मारूफ का हेड टू हेड स्टैट्स अच्छा है, but recent form Bismah Maroof का बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, ना वो बॉलिंग डाल रहे हैं, ठीक है। तो वो वेस्ट प्लेयर आपके लिए हो सकते हैं।
अच्छा, और एक ग्रैंड लीग टीम कॉम्बिनेशन जहाँ पे मैंने क्या किया है, हरमन के जगह शेफाली को ले लिया है। अब मैंने यहाँ पे क्या सोचा है कि इंडिया वुमेन का टीम चेस कर रहे हैं, जब चेस कर रहे हैं तो टॉप थ्री इनका ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर बना के देंगे, हरमनप्रीत का उतना ज़्यादा काम है नहीं। और पाकिस्तान वुमेन टीम की तरफ से सिद्रा अमीन जो कि कंसिस्टेंटली अब तक परफॉर्मेंस दे रहे थे, उनको पावर प्ले में राजेश्वरी गायकवाड़ या फिर रेणुका सिंह, अगर रेणुका सिंह को अगर आप ले रहे हो तो एक्सपेक्ट कीजिएगा वो टॉप ऑर्डर में ही स्ट्राइक करेंगे, क्योंकि पुराने बॉल के साथ डेथ ओवर्स में उनका कोई खास काम है नहीं, ज़्यादा काम उनका पावर प्ले वाले ओवर्स में ही होता है नए बॉल के साथ फ्रेश पिच के ऊपर, स्पेशली अगर बॉलिंग फर्स्ट करते हैं तो, ठीक है। हेमलता को मैंने डेथ ओवर के लिए लिया है क्योंकि डेथ ओवर में कंसिस्टेंटली ये दो ओवर डाल रहे हैं। स्नेह राणा अगेन मेरे ग्रैंड लीग के पिक होंगे, इनके जगह पूजा वस्त्रकर को ले सकते हो अगर आप चाहो तो। दीप्ति शर्मा तो होंगे ही जो कि मेन स्ट्राइक स्पिनर है, ठीक है। तो मैंने इसीलिए हरमन को छोड़ा है। अगर हर यहाँ पे मैंने सिद्रा अमीन को भी नहीं लिया है, बिस्मा मारूफ को भी नहीं लिया है, तो नीदा दार के ऊपर बहुत ज़्यादा लोड हो जाता है बैटिंग का, मे बी ये थर्टी थर्टी फाइव रन्स स्कोर करके देंगे आपको। यहाँ पे मैंने सादिया इकबाल को लिया है, तूबा हसन को लिया है। आप चाहो तो इनके जगह किसी और पाकिस्तान के बॉलर को ले सकते हैं, जैसे कि डेना बेग है जो थोड़ा बहुत हिटिंग भी कर लेते हैं, और यहाँ पे नसरा संधू भी आपको दिख जाएंगे। तो आप चाहो तो इन दोनों के जगह उन दोनों को भी ले सकते हो, दिक्कत नहीं है।